मैंसर दॉक्टर दक्ष महाजन, I am the consultant urologist and kidney transplant surgeon associated with Amandip Group of Hospitals जब भी patients को stones checked होते हैं, तो most likely उन्हें यही बताया जाता है कि यह calcium related stones है जो कि सही बात भी है, patients क्या करते हैं या उन्हें क्या कई सिला देते हैं कि अपने diet में calcium के जो products हैं जैसे कि dairy products हो गए, पनीर, दही, दूद, वो उसको restrict कर दीजिए, उसको मत लीजिए, ताकि calcium अगर अंदर जाए गए नहीं तो stones नहीं बनेगे पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह एक बहुत ही गलत धार्मा है, होता क्या है कि जो calcium stones होते हैं वो सिर्फ calcium के नहीं बनते, उसके साथ कुछ products जूड़ते हैं calcium के साथ, नॉर्मल डाइट में हमने calcium intake नॉर्मल रखना है, दूद, दही, पनीर इसके जो सेवन है वो अवेश्य करते रहना है, बहुत जादा नहीं पर नॉर्मल डाइट में जितना चाहिए उतना सेवन इन पदार्तों का अवेश्य कीजी, तो इसी के साथ हम मिलेंगे next वीडियो म जिसमें हम एक और मित लेके आएंगे और उसको break करेंगे, तब तक के लिए स्वस्त रहें, thank you